नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक तो बदायू में ڈबल मर्डर से जुड़ा मामला दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर कर दिया बड़ेली में सरेंडर किया है और अपनी सफाई में कहा है कि मैं निर्दोष हूँ जो भी किया साजद ने किया और हत्या के बाद वो डर गया था इसलिए दिल्ली भाग गया था और अब जावेद ने बरेली में सरेंडर कर दिया फुलिस को जावेद की तालाश थी दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर किया है और बरेली उसने सरेंडर किया है बदायू में दो बच्चों की निर्मम हत करने के बाद आरोपी साजद जो भागा था पुलिस एंकाउंटर में मारा गया बताया जा रहा है कि जावेद भी उसके साथ था बाइक पर उसको बैठा कर लाया था और वो तभी से फरार था पुलिस उसकी तलाश कर रही थी जावेद ने सरेंडर किया है और अपनी सफाई म ने कहा है कि हत्या साजद ने की जो किया उसने किया मुझे इसके सूचना बाद में मिली और इसलिए मैं डर कर भाग गया अब जाए मैं तुरंट बहां से आया वदाईउं के लिए बहां पब्लिक बहुत थी इसा दिल्ली बाग गया है तो इसी मेरे पास रिकॉर्डिंग है ताहीं लोगों की जहांसो मेरे पास फोना आया कि तुम्हारे वाई ने ये कांड कर दिया है नहीं ऐसा आए मैं बात ब अब जाए मैं तुरंट बहां से आया वदाईउं के लिए बहां पब्लिक बहुत थी मैं सीधा दिल्ली बाग गया है तो इसी मेरे पास रिकॉर्डिंग है ताहीं लोगों की जहांसो मेरे पास फोना आया कि तुम्हारे वाई ने ये कांड कर दिया है नहीं ऐसा है मैं एक बात बताओं सुनो मेरे बात सुनो तुम अभी जैसे कहने है मुझे पाइक पुलिस के द्वारा की गई है उसके द्वारा पुलिस के दबाओ और जो उस पर इनाम कराए गया था उसके दबाओ में उसने आज बरेली में बारादरी थाने की जो सेतलाइट चाह की माम उसके आतिनसमपन किया था और अप्टाइक वीडियो भी इसमें opposite करी था जब इस वीडियो की सुचना मिली हमने सुचना को पुष्ट किया और अधिकाजींसे तो पहली बार क्यामरे पर बोला है आरोपी जावेद अपनी सफाई में उसने कहा कि मुझे हत्या की जानकारी नहीं थी जैसे ही पता चली मैं डर कर दिल्ली भागा सीदे आब आपको लिए चलते हैं हमारे सयोगी चितरंजन हमारे साथ जुड़ गए हैं चितरंजन जावेद जिसकी तलाश पुलिस को थी उसने खुद ही बरेली जाकर सरेंडर कर दिया और उसका ये कहना है कि उसको हत्या की जानकारी नहीं थी बाद में जानकारी हुई और अब वो डर करके भाग गया पुलिस अभी तक जावेद की क्या भूमी का देख पाई है इस पूरे निर्शन्स हत्याकार्ण में देखे जो दो दिन पहले दो बच्चों की जो हत्या हुई थी उसमें जो आरोपी साजित था उसको पुलिस ने पकड़ लिया था और उसके बाद उसने वो बेड़ते दौरार उसका एंकाउंटर हुआ था और जैसे ही इस पूरे मामले में जैसे एक वीडियो अभी वाइर दिल्ली भाग गया था और मुझे भी एंकाउंटर का डर था मुझे भी पुलिस का डर था चुकि कानून का राज है इसी को लेकत वो सैटेलाइट पहुचा बरेली के बारा धरी साना चेतर में और उसमें एक वीडियो उसका वाइरल होने लगा तब जाके बदाईयों कुल कर रही है बदाईयों की टीम वहां पहुंचे हुई है और वहां से लाकर सीजियम कोर्ट में उसको पेस किया जाएगा और चौदहा दिन की रिमांट मांगी जाएगी और रिमांट के बाद पुलिस उसके कड़ी से कड़ी जोड़ने का ब्यास करेगी कि इस पूरे घट्ट कराई है और उसमें हो सकता है कि किसी ने पैसा दे के उनके बच्चों की हत्या कराई है ये मा ने जावेद की गरफतारी होने के बाद अभी अभी ब्यान दिया है और उनका कहना है परजनों का कि उसका भी उसी तरीके से पुनस्ताच हो और पता चले परदा फास हो कि किस त तो बिल्कुल यहां पर एक बड़ा आरोप बच्चों की माने लगाया है और वो ही आशंका जता रही है कि हो सकता है किसी ने बच्चों की हत्या जावेद और साजिद के माध्यम से करवाई हो मतलब यह मामरा सुपारी किलिंग जैसा भी हो सकता है यह मा का आरोप है और दूस देखे इस मामले में SSP का ब्यान सामने आया है और SSP का कहना है कि जैसे ही यह वीडियो वाइरल होने लगा तब बडाईयों पुलिस को इस बात की जानकारी हुई कि यह जो बडाईयों में जो दो हत्याकान हुए थे उसमें जावेद का नाम है और यह वही जावेद है जो पुलिस में नामजदगी हुई है तो पुलिस ने इस बात की तहट की ताक तक पहुची और उसके बाद यह पता चला कि यह वही जावेद है अब बडाईयों पुलिस बडाईयों के लिए रवाना हो गई है और आधा पहुन गंटे में पहुचने के बाद अब आरोपी की ग्रफतारी होगी और उसके बाद मुस्ताच ली जाएगी बिल्कुल तो यहां से रवाना हो चुकी है पुलिस बडाईयों से बरेली के लिए और जावेद को वहीं से लाय जाएगा लेकिन जावेद के आपर आकर अपनी सफाई देता हुआ नजर आ रहा है पहचान पत्र भी दिखा रहा है और वो यह दावा कर रहा है कि कुछ फोन रिकॉर्डिंग्स भी उसके पास में है जिनके माध्यम से प्रूव हो सकता है कि उसको हत्या की जावेद नहीं थी अपनी सफाई में क्या बाते कहीं है जावेद ने जावेद ने साफ साफ इस बात को कहा है कि मैं डर के मारे बदायूं थोंड कर दिल्ली भाग गया था और मुझे सूंड से सूचना मिली कि मेरे भाई साजित दोनों बच्चों को मौज के घाट पार दिया और उसको इस बात का एंकाउंटर का डर लगने लगा उसी वाद आरोपी जो जावेद है वो वहाँ से दिल्ली से भाग कर वरेली पहुंचा और वरेली में जब उसको पकड़ा गया तब इस बात की जानकारी मिली वही जावेद है तब बारा धरी पुलिस ने उसको सेट्रिलार्ट से पकड़ा और ठाने ले गई और बदायूं जावेद नहीं मिलना था वही जब ये वीडियो वारेल हुआ है तब जावेद की ग्रफतारी हो पाई है अब चीजिम कोट में आरोपी जावेद की मुस्ताज की जाएगी वहाँ कोट में ले जाया जाएगा और कोट में उससे रमांड मांगी जाएगी कि कम से कम 14 दिन की पुलिस उसको रिमांड दे आप नजर बनाए रखे जानकारी के लिए शुकरिया आपका तो पुलिस जावेद की कस्टडी रिमांड चाहेगी क्योंकि उसके बाद उससे पूछताच होगी और कई एहम खुलासे हो सकते हैं बदायू में दो मासूमों की बेरहमी से हत्या के मामले में दोनों मासूमों की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में चौकाने वाला खुलासा हुआ है आरोपी साजिद ने आयूश और आहान पर 23 वार किये थे गला काटने के बाद सीने, पीट और हाथ पैर पर ताबर तोड़ वार किये आयूश के शरीर पर 14 जगा और आहान के शरीर पर 9 जगा घाव मिले हैं आरोपी साजिद की भी पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आ गई है मुट भेड में आरोपी साजिद के शरीर पर 3 गोलिया लगी है दला काटने के बाद हाथ पैर पीट सीने सभी जगा उसने ताबर तोड़ दोनों बच्चों के शरीर पर वार किये थे आयूश के शरीर पर 14 जगा घाव मिले हैं